नमस्कार एक बाफिर आपका स्वागत है डीवी नियूस में मुख्यमंदरी शिरासिंग चोहान ने एलान किया कि भोपाल में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा यहां कन्वेंशन सेंटर का निर्माड भी होगा सिरासिंग चोहान ने ये घोशना एक जून गुरुवार को भोपाल में गौरत दिवस के मौके पड़ की है इसके साथ ही अगले साल से इस दिन भोपाल में सरकारी चुट्टी का भी एलान किया गया है सिरासिंग चोहान ने कहा कि नर्मदापुरम रोड पर एलिवेटेड कॉरिडोर बनाया जाएगा कमला पार्क से लाल घाटी तक आठ लेन एलिवेटेड कॉरिडोर बनाया जाएगा केबल, कार और रोप वे चलाने के लिए भी प्रयास किये जाएंगे सीयन ने वेस्टन वायप पास बनाने की भी बात कही है वहीं आपको बता दे भोपाल में इगारफ दिवस की मौके पर रासधानी की मोतिलाल नहरू स्टेडियम में सांसकति कारिक्रमों का आयोजन भी हुआ इसमें गीतकर मनोज मुंतशिर और गायक श्रया घोशाल भी शामिल होई गीतकर मनोज मुंतशिर ने मंच से कहा कि श्रक के राज में भोपाल का नाम भोजपाल नहीं होगा तो कब होगा वहीं वालिवूर्ट सिंगर श्रया गोशाल ने एक से एक प्रस्तुती देकर दर्शकों को जूमने पर मजबूर कर दिया